चीन की 20वीं पार्टी कांग्रेस की बैठक। xi jinping ने खुद को बधाई दी, लेकिन शी अपनी सत्ता में कितने सुरक्षित हैं? आपका स्वागत है। यह चीन में एक बड़ा सप्ताह है। यह 20वीं चीनी communist party कांग्रेस है। इस सप्ताह रविवार से शनिवार तक लगभग 2300 चुने हुए प्रतिनिधि एक दशक में दो बार होने वाली बैठक में भाग ले रहे हैं, जो चीन के भविष्य का निर्धारण करेगी। सबकी निगाहें 20वीं पार्टी कांग्रेस पर टिकी हैं, खासकर छात्र। चीनी communist party वास्तव में चाहती है कि वे गणित से ज्यादा इसके बारे में जानें, या व्याकरण, या इतिहास। फिर से, पार्टी अपने नागरिकों को अपना इतिहास सिखाने के बारे में कभी भी अच्छी नहीं रही है। जब मैंने कहा कि 20वीं पार्टी कांग्रेस पर सबकी नज़र है, तो मेरा मतलब वास्तव में सभी से है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप महिला बास्केटबॉल टीम में हैं या अनिवार्य ड्रग रिहेबिलिटेशन में हैं, आपको देखने की जरूरत है। अनिवार्य नशीली दवाओं का पुनर्वास वास्तव में एक निरोध केंद्र की तरह है, जहां लोगों को राज्य द्वारा कैद किया जाता है और फिर दास श्रम के लिए उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते रहना। बात यह है कि हर कोई पार्टी कांग्रेस को देख रहा है, भले ही वो आपकी अपनी शादी के दौरान ही क्यों ना हो। बेबी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं करता हूँ, लेकिन मैं पार्टी से और भी ज्यादा प्यार करता हूँ। इसलिए यदि आप अभी डेट पर हैं या सर्जरी कर रहे हैं या भारी मशीनरी का संचालन कर रहे हैं, तो ब्रेक लें और 20वीं पार्टी कांग्रेस का जश्न मनाएं अपनी जनरल हॉस्टिलिटी टी शर्ट के साथ। यह लोगों का पसंदीदा कम्युनिस्ट सोप ओपेरा है। प्राप्त करें China Uncensored dot T V slash merchandise, लेकिन जल्दी करो, यह सीमित समय के लिए ही उपलब्ध है। तो यहाँ 20वीं पार्टी कांग्रेस का सार है। पार्टी के 2300 प्रतिनिधि लगभग 400 लोगों की एक केंद्रीय समिति बनाएंगे। इसके बाद समिति 25 सदस्यीय पोलित ब्यूरो के नए लाइन अप की पुष्टि के लिए वोट देगी और उन 25 में से वे 7 को पोलित ब्यूरो की स्थायी समिति में शामिल करेंगे। यह चीनी राजनीति में सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था है। और फिर निश्चित रूप से वे महासचिव का चयन करेंगे, जो एक बार फिर xi jinping होंगे। लेकिन असल में ऐसा होता नहीं है। जबकि पार्टी के सदस्य इस पार्टी कांग्रेस में मतदान के प्रस्तावों से गुजरते हैं, वास्तव में विजेताओं को पहले से ही निर्धारित किया जा चुका है। कल्पना करना, एक राजनीतिक दल पूर्व निर्धारित करता है कि कौन सा उम्मीदवार जीतेगा, भले ही मतदान करने वाले लोग किसी और को चाहते हों। किसी भी तरह चीनी communist party के तहत लोग वोटों के माध्यम से नहीं, बल्कि एक दूसरे के खिलाफ सत्ता संघर्ष के माध्यम से पदों की जीत या हार करते हैं।
पार्टी के कुलीन वर्ग पहले ही पिछले कुछ महीने बिता चुके हैं, यदि लंबे समय तक नहीं, अपने पसंदीदा उम्मीदवारों को शीर्ष पर लाने के लिए पर्दे के पीछे प्रभाव के लिए संघर्ष करना। इन कुलीनों में पूर्व वाइस प्रीमियर झांग गाओली शामिल थे। तुम्हें पता है, जिस लड़के पर टेनिस स्टार पेंग शुआई का यौन उत्पीड़न करने का आरोप लगाया गया था और उसे गायब कर दिया गया था। फिर झांग के दिखने का मतलब है कि वो अभी भी कम्युनिस्ट पार्टी की नज़र में ठीक है। लेकिन अंदाजा लगाइए कि पार्टी कांग्रेस की शुरुआत में कौन नहीं था? पूर्व चीनी नेता जियांग जेमिन। यदि आप सामान्य शत्रुता का पालन कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि जियांग और शी एक कड़वे सत्ता संघर्ष में हैं। लेकिन यह बात अब भी हैरान करने वाली है। जियांग को 20वीं पार्टी कांग्रेस की कार्यवाही की देखरेख करने वाली प्रेसिडियम की स्थायी समिति के 46 सदस्यों में सूचीबद्ध किया गया था। इस रिकॉर्डिंग के अनुसार वो कहाँ पर है, इसकी कोई खबर नहीं है। जरूर, जियांग छियानवे साल का है, लेकिन पार्टी के बड़े सोंग पिंग, जो 105 साल के हैं, अभी भी दिखाने में कामयाब रहे हैं, इसलिए केवल उम्र ही इसकी व्याख्या नहीं करती है। हालाँकि जियांग के आखिरी फुटेज से देखते हुए कि मैं खोजने में सक्षम था जो कि दो साल पहले से है, मेरा अनुमान है कि वो घर पर है, या तो सो रहा है, झपकी ले रहा है, या स्नूज कर रहा है। xi Jinping के असामयिक निधन का सपना देखते हुए, लेकिन यह शायद जल्द ही कभी नहीं होने वाला है। xi Jinping वर्षों से जियांग के प्रभाव को खत्म कर रहे हैं और उन्हें आधिकारिक तौर पर ccp के महासचिव के रूप में तीसरा पांच साल का कार्यकाल मिलने वाला है। लेकिन जैसा कि मैंने अपने पिछले एपिसोड में कवर किया है, शी की स्थिति उतनी मजबूत नहीं है जितनी लोग सोच सकते हैं। शी अपने कई लक्ष्यों को हासिल नहीं कर पाए हैं और यह उनके लिए एक बड़ी समस्या हो सकती है। xi Jinping एक स्थानीय हैमबर्गर जगह की तरह है जिस पर लिखा होता है, अमेरिका के पसंदीदा हैमबर्गर को वोट दिया। सचमुच? किसके द्वारा? तुलसा ओक्लाहोमा के बीच में कुछ स्थानीय रेस्तरां अमेरिका का पसंदीदा है? मुझे नहीं लगता कि वे बर्गर उतने अच्छे हैं जितना आप कहते हैं कि वे हैं। शी को अपनी स्थिति बनाए रखने के लिए मिल सकता है, लेकिन उन्हें अभी भी यह साबित करने की जरूरत है कि चीन को उनके नेता के रूप में वही चाहिए। वहीं चीन के लक्ष्यों को लेकर शी की राजनीतिक रिपोर्ट पर खासा ध्यान है। बैठक है। शुद्ध राजनीतिक रंगमंच का मतलब चीनी नागरिकों को आश्वस्त करना और वैश्विक दर्शकों को यह विश्वास दिलाना है कि पार्टी शी के नेतृत्व में दृढ़ और एकीकृत रहती है क्योंकि वह चीन को एक समाजवादी महान शक्ति में बदलने के लक्ष्य का पीछा करते हैं। तो यह सब सिर्फ एक शो है और सभी को यह समझाने की कोशिश करता है, जबकि बाहरी लोगों को वास्तव में यह देखने से रोका जाता है कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है। ब्रेक के बाद अधिक। वापसी पर स्वागत है। xi Jinping चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के भीतर अपनी शक्ति को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा करने का एक तरीका यह है कि वो अपने उद्घाटन भाषण के दौरान खुद को सकारात्मक रूप में प्रस्तुत कर रहा है। खुद को पीठ पर थपथपाने के लिए शी ने चीनी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा की जाने वाली कई चीजों को सूचीबद्ध किया, जैसे गरीबी उन्मूलन और महत्वपूर्ण वैज्ञानिक उपलब्धियां हासिल करना।
चोरी की तकनीक के लिए धन्यवाद। ठीक है, शायद उसने वो आखिरी भाग नहीं कहा, लेकिन उन्होंने चीन में सुधार के लिए communist party के लिए आवश्यक अन्य तरीकों की सूची बनाई। अरे xi jinping, अगर आपको चीन को बेहतर बनाने के बारे में कोई और विचार चाहिए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। अच्छा और सब कुछ लगता है, लेकिन ऐसा इसलिए है क्योंकि चीन को अभी बहुत सारे आश्वासन की जरूरत है। देश के सामने सभी आर्थिक जोखिमों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल शी कांपती जमीन पर खड़े हैं, और सिर्फ इसलिए नहीं कि चीन की सड़कें टूट रही हैं। शी के नेतृत्व में चीन को कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, जिनमें से कई आत्मप्रवृत्त थे। वो अभी भी एक अलोकप्रिय और बहुत प्रभावी शून्य कोविड नीति पर नहीं टिका है। चीन में अन्य समस्याओं में बढ़ती युवा बेरोजगारी और एक लड़खड़ाता संपत्ति क्षेत्र शामिल है। हालात और खराब करने के लिए अमेरिका सेमीकंडक्टर निर्यात नियंत्रण के जरिए चीन पर दबाव बना रहा है। इसने कथित तौर पर बड़े पैमाने पर इस्तीफे और चीनी विनिर्माण को पंगु बना दिया है। लेकिन निश्चित रूप से शी ने इनमें से किसी भी चीज के बारे में बात नहीं की। दरअसल यहाँ उनके भाषण की एक तस्वीर है। शी की मुश्किल स्थिति है। अतीत में शी और पिछले चीनी नेताओं ने अपनी वैधता के आधार के रूप में आर्थिक विकास और विकास का इस्तेमाल किया था। चौदहवीं से लेकर उन्नीसवीं पार्टी कांग्रेस तक आर्थिक विकास को हर बार पार्टी के केंद्रीय मिशन के रूप में स्पष्ट रूप से बताया गया था, क्योंकि जब आप व्यंजना का उपयोग करते हैं तो कुछ भी कम बुरा लग सकता है। नहीं अधिकारी, मैं कूड़ेदान नहीं कर रहा था, मैं सिर्फ खाद्य पैकेजिंग का पुनर्वितरण कर रहा था। पूर्ण और अच्छी तरह गोल विकास क्या है? अन्य सभी प्रकार के विकास। तो आइए अर्थव्यवस्था पर ज्यादा ध्यान न दें, ठीक है? आखिरकार चीन को सिर्फ आर्थिक विकास से ज्यादा की जरूरत है। इसे सुरक्षा की जरूरत है। शी के उद्घाटन समारोह में 50 बार सुरक्षा का जिक्र किया गया। उन्होंने कहा कि सुरक्षा की तरह एलए घाटी में एक किशोर की तरह अधिक बार पसंद है, जैसे एक वाक्य में जैसे कहते हैं। xi jinping के अनुसार ccp को हर चीज की सुरक्षा सुनिश्चित करने की जरूरत है। लोगों के लिए सुरक्षा, राजनीतिक सुरक्षा, आर्थिक सुरक्षा, सैन्य, तकनीकी, सांस्कृतिक और सामाजिक सुरक्षा, सूची में विदेशी सुरक्षा भी शामिल है। चीनी सभी चीजों को सुरक्षित करने की यह कभी न खत्म होने वाली आवश्यकता है। बहुत अच्छा लगता है जब तक आप यह महसूस नहीं करते कि सुरक्षा के लिए जिम्मेदार लोग चीनी communist party है। चीन में सुरक्षा का मतलब लोगों की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित करने का एक और तरीका है। सुरक्षा की गारंटी देना भी चीन के हांगकांग के अधिग्रहण को सही ठहराता है। ccp यह तर्क दे सकती है कि शी की बदौलत हांगकांग को अराजकता से शासन की ओर धकेल दिया गया, और शी के भाषण के अनुसार कम्युनिस्ट पार्टी हांगकांग पर अपनी कार्रवाई जारी रखने जा रही है, यह सुनिश्चित करके कि यह देशभक्तों और राष्ट्रीय सुरक्षा की रक्षा द्वारा शासित है। लेकिन चिंता मत करो हांगकांग के लोग, क्योंकि ccp के मार्गदर्शन में आप अपने देश से प्यार करना और अधिक देशभक्त बनना सीखेंगे।
सब कुछ बढ़िया है, जब तक आप चीन विरोधी तत्व नहीं हैं जो अराजकता पैदा करता है। और taiwan के लिए, यानी चीन का taiwan, खैर, शी के अनुसार taiwan पर अधिकार करना communist party की अटल प्रतिबद्धता है और वे बल प्रयोग से इनकार नहीं करेंगे। शी के भाषण के अन्य हिस्से यह स्पष्ट करते हैं कि चीनी communist party उइगरों को सताना जारी रखेगी। साथ ही चीनी communist party के चीनी राष्ट्र के कायाकल्प को आगे बढ़ाने के एजेंडे को बढ़ावा देने के लिए विदेशों में चीनी नागरिकों को सह चुनाव जारी रखें। जब xi jinping और ccp हमें बताते हैं कि वे क्या करने जा रहे हैं, तो हमें उनकी बात सुननी चाहिए। शी के भाषण का नतीजा यह है कि communist party आगे कठिन आर्थिक समय का सामना कर रही है। यह राष्ट्रीय सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करके इससे ध्यान भटकाने की योजना बना रहा है, जिसका अर्थ है हांगकांग में एक बड़ी कार्रवाई, taiwan के प्रति अधिक आक्रामकता और विदेशों में पार्टी के फोकस का विस्तार करना। यह अच्छा नहीं लग रहा है। मुझे उम्मीद है कि यह प्रेरणादायक फेसबुक उद्धरण पोस्ट करने का शी का संस्करण नहीं है। xi jinping के भाषण से आप क्या समझते हैं? अपनी टिप्पणी नीचे दें और याद रखें, China Uncensored मुख्य रूप से दर्शकों द्वारा समर्थित है। तो patreon.com/chinauncensored पर जाएं। प्रति एपिसोड एक डॉलर या अधिक का योगदान करें। इस तरह के एपिसोड बनाने में हमारी मदद करने के लिए हम आपके समर्थन पर भरोसा करते हैं। एक बार फिर मैं Chris Chappell हूँ। अगली बार मिलते हैं।